नमस्कार बहुत स्वागत है आपका नवरात्र के दिनों में बहुत सारे तंत्र क्रियाएं किये जाते हैं प्रियोग किये जाते हैं सत्रों से मुक्ति पाने के लिए घर में या जीवन में नौकरी वेबसाइट में कोई परिशानी है तो उससे बाहर निकलने के लिए तो आज हम आपको बिल्कुल यही तो बताने जा रहे हैं कि कैसे आप नौरात्र के दिनों में एक ऐसा पौधा जिसका प्रियोग करके आप अपनी हर मुस्किल परिसानियों से बाहर निकल सकते हैं और मातारानी की किर्पा भी वरसेगी क्योंकि यह जो प्रियोग है यह जब आप नौरात्र के दिनों में करते हैं तो इसके बेनिफिट आपको बहुत मिलते हैं लेकिन माल लेते हैं आप नौरात्र में नहीं कर पा रहे हैं तब किसी भी पुर्णिमा, गुरु पुस्य नचत्र, रवी पुस्य नचत्र के दिन आप इस प्रियोग को कर सकते हैं तो जो काली राते होती हैं, सिध्यों की राते होते हैं अगर इन रातों में करने प्रियोग तो इसके फल हातो हात प्राप्त होते हैं पूसी योग में इस प्रियोग को कर लीजेगा सफेध मदार जिसको हम आख कहते हैं इसकी जड़ लाकर अपने अगर पुरूस है तो दाहिने भुजा में और इस्त्री है तो बाएं भुजा में अगर आप बांद लें तो हर तरह की बाधाऊं से परिसानियों से गर्षों की बिप्रीचाल से सुरक्षा मिलती है और अगर बंद्या इस तरी इस जड़ को धागे के साहरे कमर में धारंग कर ले तो उसको भी संतान की प्राप्ति हो जाती है इतने गुन है इसमें तो होली की रात इस प्रियोग को आप कर सकते हैं तो हला कि इसके बारे में हमने पहले भी आपको बताया है आप उन प्रियोग को भी कर सकते हैं आक या मदार इसकी दो जातियां हैं एक लाल और दूसरा सफेद हला कि ये बिप्रीच ज्यादा उचा नहीं होता है जहार पतवार की तरह है और आक के जो पत्ते होते हैं वो बिप्रीच के पत्ते की तरह हलका सा गोल पन लिए होते हैं हला कि आक का प्रियोग ज्यादा तर तांतरिक प्रियोग होता है हला कि ये सात्विक है पुर्णतया लेकिन इसको तांतरिक प्रियोग की तरह ही देखा जाता है आक का जो दूद है हलांकि आपको हम पहले ही बता दे कि आक जो मदार है वो उसमें थोड़ा बिस्क का प्रभाव होता है इसलिए साथों को धोलीजेगा जब भी प्रियोग कीजेगा और इसका अगर आप आयरुवैदिक प्रियोग करना चाहते हैं तो बिना किसी वैदिकी सल कि कोई भी प्रियोग मत कीजेगा आज हम आपको तीन प्रियोग बताएंगे जिससे आप सत्रू पर आप यह प्रियोग कर सकते हैं सत्रू सांथ हो जाएगा वह बस में हो जाएगा प्रेमी प्रेमी का लब रिलेसंसिप में प्रिसानी है या पिर बैभाही जीवर में समस्य तो भी इसका वसी करन कर सकते हैं पूरी दरह से स्वात्त्विक है इसमें किसी को आनी नहीं होगा और तीसरा अगर नौकरी वैपार में परिशानी है तो भी आप वसी करन कर सकते हैं देखिए मदार के पत्ते से वसी करन करना बहुत आसान है समाने तरह आप यह कह सकते हैं करते हैं तो आप पेले ही देखने कि वैसे तो रोड साइड मिल जाएगा आपको यह पेड भूंद के रखें और सफेद का का पे तो पहले प्रयोग करें तो पहले जाकर निमंतरं दिया आग के पहुदे को पास कैसे देंगे आप एक सुपाड़ी एक सिक्का और थोरा सा जल लग कर जाएं किसी बॉटल में भी ले जा सकते हैं और पेड़ के पास जल और पीत करें जड़ में और फिर यहां पर सुपाड़ी और जो सिक्का है उसको रख दें और उनसे बोले अपन देखें अब हम एक छोटा सा प्रियोग आपको बताएंगे कई बार क्या होता है ना आकड़े या मदार का जो प्रियोग है कई प्रकार की तांत्रिक क्रियाओं के लिए क्या जाता है तो आज हम बहुत तरह के प्रियोग होते हैं पर हम आपको कोई बड़ा वाला तांत्रि प्रियोग नहीं बताएंगे, हम पहले ही किलियर कर दें वो जो होता है, मारन वाला वो सब नहीं बताएंगे, सिंपल तरीके से आप सत्रूों को सांथ करें, आप प्रेमी प्रेमी का एक दूसरे के करीब आएं, बस यहीं बताएंगे तो चलिए हम जानते हैं एक बात जालने कि जिस घर में घर के बाहर बरंडरीवाल के बाहर मदार का आग का पौधा होता है उस घर में कभी भी किसी की नजर दोस नहीं लगती नकात्मक सक्तियां पर वेस नहीं करती अगर आपके घर के सामने मदार का पौधा है तो आप बड़े लगी है नहीं है तो लगा लीजे तो चलिए हम प्रयोग सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम प्रयोग करेंगे आप के साथ तो सबसे पहले तो आप पहले से निमंतरन देके रखिए मदार के पेड़ को आखे पौधे को अब इसके बाद आप अगले दिन जाए और जाकर आपको मदार का सिर्फ पूस्प नहीं तोड़ना बल्की जो पूस्प है और उसके साथ पत्ते नए नए जब पुस्प निकलते हैं तो पत्ते उसके साथ बहुत अच्छे से टच किये होते हैं तो आपको यह बड़े भी खिलेवे पुस्प हैं तो कोई बात नहीं बस यह कोशिस करना है कि पत्ते भी आपको लेकर आना है अब इसको लाकर आप पत्ते और पुस्प अपने और उस ब्यक्ति का नाम लिखें जिसके साथ आपको रिस्ते बहतर करने हैं यानि आप लब का भी नाम लिख सकते हैं यहां पर और जीवन साथी का भी नाम लिख सकते हैं जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसका नाम लिखिए हनवान जी के चर्णों के सिंदूर से अ बसीकरन हो जाता है और यह प्रचंड बसीकरन है इसको करने के बाद आप कहीं मिल्टे में दबा दें पीछे मुणकर मत देखिएगा कभी भी खाली नहीं जाएगा अब हम आपको एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे जब सत्रू बिलोधी ज्यादा परिसान करें जब आपको यह प्रियोग देखिए जिसको जो सत्रू है उसी के उपर कीजेगा आपको सफेद जो सफेद वाला आग का पौदा है वहाँ पर आप जाएए अब पत्ते तोड़िए पौधे के और पत्ते से जो दूद निकलता है उस दूद से आग के पत्ते पर सत्रू का नाम लिखे य कड़ा करके दबा दें और मिट्टी धग दें सत्रू बस में हो जाएगा सत्रू सांथ हो जाएगा और आप फिर प्रिसान नहीं होंगे वैसे ये परियोग एक ही बार में काम करता है संभब हो तो जैसे गरहन होता है पुर्णिमा है अमवस्या है सनिवार है इन सभी दिनों की जड़ को ताबीच के अंदर रखकर यदि सफेद मदार की जड़ काले धागे में बान कर गले में या बाह में धारन करें तो आप पर कोई कितना बड़ा भी तांथरिक प्रियोग किया होगा वो समाथ हो जाएगा तो अगर आपको भी लगता है आपके घर के आसपास किसी ने कुछ किया है तो ये परियोग कर सकते हैं और एक मेहना के बाद मिट्टी में दबा दें तो चलिए इस सबसे अंद में एक खास उपाए कई बार क्या होता है आपके आफिस में आपके वैफसाय अस्थल पर लोग बहुत परिसान करते हैं कई बार घर में भी लोग परिसान करते हैं तो ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए आपके मदार के पत्ते से यह भी वसी करन होता है लोग परिसान नहीं करेंगे तो आपको मदार के पेड़ की जड़ किसी भी सनीवार के दिन थोड़ा सा तोड़ कर ले आईए लेकिन पहले सुक्रवार की साम निमंतरन दे आईएगा और इसके साथ ही एक पत्ता भी तोड़ कर ले आईए आपका जड़ थोड़ा सा और एक पत्ता अब इसको मदार के जो पत्ते हैं और जड़ है इसको ले आईए अब इनको पीस लीजिए अच्छे से और फिर किसी मदार के पत्ते को दो कर यानि कि जो जड़ है उसको पीस लिया अब मदार के पत्ते को दो लीजिए उसके उपर जड़ को थोड़ा सा घी के साथ रखिए अब इसका आप तिलक कर सकते हैं जिसके भी सामने जाएंगे वो बस में हो जाएगा आप चाहें तो मदार के पत्ते भी पीस ले मदार का जड़, मदार का पत्ता और थोड़ा सा घी मिक्स करके यह प्रचंड वसीकरन है आपके नौकरी रोजगार में भी आपको समस्या नहीं आएगी कोई भी आपके सामने ठीक नहीं पाएगा और यह वसीकरन तिलक है वैसे तो आप वसीकरन के लिए यहाँ पर आप चाहें तो लाजवंदी के पौधे का जड़ भी डाल कर पीसकर डाल कर आप परियोग कर सकते हैं इससे भी वसीकरन होता है तो छोटे छोटे परियोग हैं पर इसके असर आपको बहुत लंबे समय तक दिखेंगे अब देखें सफेद मदार की जड़ और पत्ते से जो वसीकरन होता है वो कभी खाली नहीं जाता तो अगर आप एक छोटा सा परियोग करें जैसे कि एक सफेद मदार का एक पत्ता तोड़ कर ले आए और पत्ते को घर के बाहर कोने में दबा दे फिर ओम गंगन पते नमा का अपने घर में बैठकर जब करें कम से कम इस जब को आप लगातार करें रोज करें कम से कम पाँच बार करके और जो भी आप जिसको भी बस में करना चाहते हैं उसके बारे में गनेजजी से प्रात्ता करें और जब आपको लगे वो बैक्ती बहुत हद तक आपके बस में आने लगा है तब आप इस सभी चीज़ों को लिजा कर पानी में बहा दे तो थोड़ा सा आपको सफेद आख का जड़ लाना है और एक पत्ता लाना है और उसको घर के बार किसी भी कोने में दबा देना इस बात का ध्यान रखिएगा ये प्रियोग जब करें तो आप पुर्ण तया बस भक्ती भाव में रहें गनेजजी के सरन में रहें प्रियोग असर करेगा तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ रही होगी प्लीज लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अपनों से सेयर कीजिए अगर किसी एक का भी भला होता है तो हमें बहुत खुशी होगी हम आप से फिर मिलेंगे बहुत सारी टॉपिक नोगे